सीट को अबर से ले गया था धोकर की इधर पसारा हुआ है देख सकते हैं और पसार ने कहिए इसके देखिया तरीका इधर पसार दिया है ताकि सीशा भी अंदर से हीट ना हो दोस्तों अपना मसाला भुना गया है और मलाई लेकर के रखे हुए है तो मलाई को भी इसे करते हैं स्वास्तों गे मस्तों गे आपके दुआ संवी ठीक है तो चलिए सुरू करते हैं आज का न्यू ब्लोग गूड मॉर्णिंग दोस्तों चुबक का दस बजी है और पिछले ब्लोग में देखे हुए है कि अपना गारी मंडी में आय करके यहीं पर खारा करके और यह अब चलते हैं रासन लेने के लिए तो देख सकते हैं सामने रासन दुकान तो यहीं पर चलते हैं कुछ ले लेते हैं बनाने के लिए क्योंकि खारा ही गारी रह गया तो बना भी लिया जाएगा फिर देखते हैं छोटू क्या लेगा रही दोस्तो चावल और सबजी बना लेंगे तो सबजी के भी कुछ समान ले लेते हैं यहापे दोस्तों देख सकते हैं समान भी अपना कुछ लिया आए वुए है खाना बनाने का और दिन का भी 10 सारे अभी बजी आ थीज़ीगा हूआ है तो ठीक? दोस्तों आपना खाना बनाने का आप शुरू कर दिये औहे तो इधर देख सकते हैं प्याज लासन भी अपना काट लिये हुए है अब चावल का पानी अब चरहा रहा है गैस भी अपना जला दिये हुए है और चावल का पानी अब चरहा दिये देख सकते हैं, चावल भी अपना बन के तयार हो गिया हुआ है, ठीक है दोस्तों, चावल अपना पसाते हैं, फिर गैस जब तक बंद कर देते हैं, दोस्तों, चावल तो अपना बन गिया हुआ है, और सब्जी भी बनाने के आप शुरू कर दिया हुआ, तो देख सकते हैं, क बॉला जाता है। अठेके ऒाफ देख सकते हैं, आलु भी अपना टूप लिए है। प्याज लॉसन भी अपना करिया हुग है। एपना बहुत भुना लिए लॉए होगी है। अठीज हो थे। तो ठीके दोस्तो इस मिलाक्याद डालते हैं अब इसको घूनते हैं बढ़ियाद दोस्तो देख सकते हैं सबजी अपना बन के एकदम तयार हो गया हुआ है तो ठीके दोस्तो आप सबजी अपना उतार देते हैं दोस्तो अपना फाइनली खाना बन चुका है तो ठीके दोस्तो अब खाना भी अपना निकालने का शुरू कर रहे हैं, तो देख सकते हैं, चाबल अपना निकालने का शुरू कर रहे हैं, दोस्तों देख सकते हैं, फाइनली अपना खाना निकाल करके रेडी हो गया है, छोटू अपना निकाल दिया है, और आचार भी निकाल दिया है, साथ म शोटू भी ले लिया तो ठीक है दोस्तों शूरू किया जाए अब खाना खाने का शोटू खाया जाए मास तो बना हुआ है सब्जी बरी का सब्जी है अधावडी है खाना पिना तो अपना हो गया हुआ है और इधर देख सकते है शीट कोवर्स अभी अपना खोल लिये हुए है बहुत गंदा हो गया था ठीक है दोस्तों चलते हैं नहाने के लिए उदर धो भी लेंगे आगे में सोचाले है वहीं पर बीस रुप लेता है तो अपना निहार भी लेंगे और कपरा भी अपना धो लेंगे दोस्तों साम का सारे चार बज गया है और अभी चलते हैं नहाने के लिए छोटू तो आ गया है नहा करके देख सकते हैं और इस सब सीट कोवर्स अब ले गया था धोकर की इधर पसारा हुआ है देख सकते हैं और पसारने का इसके देखिया तरीका इधर पसार दिया है ताक इधर जाना है हमको इधर में सौचाले है और यह सब गारी देख रहे हैं पूरा कोईला लोड है और यह है कुझ्जू फिल्ड का गारी सब इधर लगता है तो चलते हैं सौचाले के रास्ता इधर ही किनारे से है यह देख सकते हैं इधर पानी विछ चल ला है नहाने का पानी है इधर नल लगा हुआ है नहाने के लिए इधर रूम है फ्रेसुरे सोने के लिए और यही सौचाले है तो ठीक है दोस्तों अब नहाने का फिरू करते हैं यहां पर दोस्तों नहान द्वा करके आ गए है और कफ़रा इधरी अपना साथ में चलते हैं गारी में और इधर रोड पर देख करके पार करना पड़ेगा बहुत ही बिजी रोड है और इधर मुगल स्राय लगवग एक किलो मेटर है इधर कासी बिस्वनात लगवग चार किलो मेटर तो ठीके दोस्तों अपना गारी इधर में है ज़रिया मंडी में तो ठीके देख सकते है नया रोड भी बन रहा है इधर दोस्तों भी गारी पास आ गया और छोटू को देख सकते हैं सीट को अबर लगा रहा है दोस्तों भी चलते हैं चाह पिकर के आते हैं और छोटू इधर क्या बनाएगा चोटू चल रहे उधर देखते हैं कुछ ले लेगे में वह और दीग स्द maintained मैं पनीर का सबजे तो थीक आज देखते हैं पनीरे बना लिया जाएगा तो चलते हैं अभी पहले चाय पी लेते हैं चल कर गए उसे बाद फिर देखा जाएगा अभी तो समाय नहीं हुआ है खाना भी बनाने का चाय अभी छोटू का चला गया यह हमारा चाय दोस्तों देख सकते हैं दुली पूर गयते हैं और दुली पूर गयते हैं अपना पनीर भी अपना ले लिए हैं कि यहां पर मील नहीं रहा था और टमाटर और खीरा भी ले लिए हैं कुछ सलात के लिए ठीगे दोस्तों चलते हैं रासन दोकान के और कुछ समाल लेना है लेलेंगे फैनिय अपलए किया प्तुर्थ हैmosigly लेखेद्यार मुहक्ण मैंने लिए लिए और दोखत बाबा बीया है कि अर इनका भी खाना बनेगा साथ दोस्तों करते हैं। तो थेल अपने मेरणाने सुरूब करते हैं। में चुरू करते हैं कराही गरम हो गया है फुक्षे हो ना डोस्तों तेल अपना गरम हो गया है अब इस में पनीर को पाँले कर लेते हैं को हां पनीर अपना हो गया और सिमला मिर्चा को पहले फ्राइक करके निकाल लेते हैं कि एक कि निकाल लेते हैं उसके बात अबम इसम्ला को भी निकाल लेते हैं अब इसमें डालते हैं लासुन और आप इसको फड़ाई कर लेटे हैं । लगले पेज में छोड़ देंगे च्छेशोड़ जारें लाल को विज़ा दोस्तों अपना तोई मसाला नाल हो चुका है तो हैं तोपेजमें मसाला छोड़ते है और मसाला भी गोल बना और करके राखेना हैं दोस्तों देख सकते हैं काजू को भी अपना कूट करके रेड़ी कर लिये आणि आणिाहेता हैं तपो भी फिखिखा देख सकते हैं कि पढ़ूद में लिए दोरी कर भी अमें पर गज़ा होता है तो फिलिए आणि आणि कमा करेगा और हிंचा does बहुत ही जवुर्दस्त एक दम बनेगा देख सकते हैं करिसा एकदाम इसके कलर हो गया को का जू और मलय और दूर मनुद्थ हो बहुत मस्त बढ़ने जा रहा है आज अभी अब इसमें बीट चावर प tournaments मेर्चा करके पनीर मसाला एकदम बंक करके एगदम रेडि हो गया है और मस बना अब खाने में तो बहुत ही जबर दस्क्रिक अब उतारते हैं पनीर मसाला को और चोटो अपना आठा उटा भी साण करके रखा हुआ है देख ऐ произош to दोस्तों देख सकते हैं अब रोटी बनाने का अपना शुरू कर रहे हैं तो तावा अपना चरहा दिये हुए है अब रोटी बनाने का शुरू कर रहे हैं रोटी अपना फैनली बन चुका है देख सकते हैं लाश्ट रोटी बचा हुआ है तो ठीके दोस्तों इसको भी बना ल जालने का भी शुरू कर रहे हैं इधर देख सकते हैं अपना सलाथ भी अपना कट गया हुआ है दोस्तों अपना खाना निकल करके रेटी हो गया है देख सकते हैं पनीर मसाला और मस्त एक दम पनीर मसाला बना हुआ है मलाई और काजू के साथ तो ठीक है दोस्तों हम लोग सुरू करते हैं खाना खाने का और बाबा भी हमारे साथ में है बहुत ही मस्त बना हुआ है दोस्तों पनीर देख रखते हैं आज काम किया अच्छा दोस्तलाद भी है अधर बाबा का है इधर छोटू का अभी हम लोग सभी आदमी खा रहे हैं